हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Poco M4 5G phone में आप लोग storage space running out problem को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक Poco M4 5G phone है गाइस, उसमें जो है बार बार यहाँ पर ऊपर से नोटिफिकेशन आ रहा है स्टोरेज स्पेस रनिंग आउट, ठीक है तो आप लोग इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करोगे तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको जो सबसे पहले जो है अपने स्टोरेज को थोड़ा सा खाली करना होगा। तो कैसे खाली करेंगे गाइस, खाली करने के लिए यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ टिप्स देने वाला हूँ आज, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो storage space running out problem solve करने के लिए आपको सबसे पहले जो है यहाँ पर गैलरी को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर से आप लोग कुछ डिलीट कर सकते हो, जैसे कि फ़ोटोज़, वीडियो जो आप लोग यूज़ नहीं कर रहे हो। उसके बाद अगर आपके फ़ोन में मूवीज़ वगैरह है आप लोगों ने देख लिया है तो उन सबको डिलीट कर सकते हो। अगर डिलीट करने के बाद भी आपका storage space running out problem solve नहीं हो रहा है गाइस, तो इसका मतलब जो है आप लोगों का ट्रस्ट का ऑप्शन ऑन है, ठीक है। तो ट्रस्ट का ऑप्शन क्या होता है, जो भी आप लोग डिलीट करते हो वो ट्रस्ट के ऑप्शन पे रह जाता है। तो वहाँ पर से जाके आप लोग जब डिलीट करोगे तभी जो है आप लोगों का storage space running out problem solve होगा। तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ गाइस। तो मैंने यहाँ पर ये वाला जो सेल्फी है वो मैंने डिलीट कर दिया है, देख सकते हो। तो डिलीट करने के बाद भी ये जो है डिलीट नहीं हुआ है, ठीक है गाइस। आप लोगों को ट्रस्ट में से डिलीट करना होगा तभी आप लोगों का ये storage space running out problem solve होगा। तो ट्रस्ट में से डिलीट करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले जो है आप लोगों को एल्बम्स में क्लिक कर देना है। एल्बम्स में क्लिक करने के बाद देख सकते हैं नीचे की तरफ एक डिलीटेड आइटम्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ये वाला, तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर मैंने डिलीट किए थे कुछ फ़ोटोज़ और वीडियोज़ वगैरह, वो यहाँ पर हो, शो हो रहा है, वो डिलीट नहीं हुआ है अभी तक। तो जब मैं यहाँ पर से डिलीट पे क्लिक कर दूँगा ऊपर की तरफ, यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ और डिलीट पे क्लिक कर देता हूँ, तो अभी जो है मेरा storage space running out problem अगर है तो वो सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने storage space running out problem को सॉल्व कर सकते हो। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हो गाइस, मैं ये भी आप लोगों को बताऊंगा अभी। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर से फिर से नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है और यहाँ पर और एक ऑप्शन होगा फ़ोटोज़ का, ये वाला देख सकते हो, तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से भी अगर आप लोगों ने कुछ डिलीट किया है तो वो भी आप लोगों को ट्रैश के ऑप्शन पे देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर से भी आप लोगों को वैसे डिलीट करना है। आप लोगों को लाइब्रेरी में जाना है और यहाँ पर बिन का ऑप्शन होगा, बिन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर से अगर आप लोगों ने फ़ोटोज़ और वीडियोज़ वगैरह को डिलीट किया था तो वो यहाँ देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर से उन सबको डिलीट कर देना है, आपका जो स्टोरेज स्पेस रनिंग और प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा।
उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हो गाइस, उसके बाद एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करना है। अगर आपके फ़ोन में बहुत सारे गेम्स वगैरह है जो आप लोग नहीं खेलते हो, या अगर आपके फ़ोन में बहुत सारे एप्लीकेशन वगैरह है जो आप लोग यूज़ नहीं कर रहे हो, तो उन सबको अनइंस्टॉल कर देना है। तो अनइंस्टॉल कैसे करेंगे गाइस, अनइंस्टॉल करने के लिए आप लोगों को जिस भी एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करना है उस पर लॉन्ग प्रेस कीजिए, एक ऑप्शन आएगा ऐप इन्फॉर्मेशन का, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद बीच वाला ऑप्शन देख सकते हैं अनइंस्टॉल लिखा हुआ है, तो इस पर क्लिक कर दीजिए और ओके पे क्लिक कर दीजिए। ओके पे क्लिक करते ही ये जो एप्लीकेशन है वो अनइंस्टॉल हो जाएगा। तो ऐसे करके कुछ एप्लीकेशन को आप लोगों को अनइंस्टॉल कर देना है और आपका जो स्टोरेज स्पेस रनिंग और प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद भी अगर सॉल्व नहीं हो रहा है तो मैं आप लोगों को और कुछ यहाँ पर टिप्स बताने वाला हूँ। आपको फ़ोन को क्लियर कर देना है, मतलब क्लीन करना है। तो क्लीन करने के लिए यहाँ पर पोको के फ़ोन में एक ऑप्शन दिया जाता है सिक्योरिटी का, ये वाला ऑप्शन आप लोग देख सकते हो, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो ऊपर की तरफ एक क्लीनर का ऑप्शन है, तो इस क्लीनर पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर नीचे क्लीन अप का ऑप्शन आ जाएगा। आप लोग थोड़ा वेट कीजिए, देख सकते हैं clean up two point eighty G B, तो यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पर हमारा जो two point eighty G B है वो खाली हो जाएगा और आपका स्टोरेज स्पेस रनिंग और प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर से आप लोग क्लीन करते रहिए, आपका जो ये प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हो उसके बाद एप्लीकेशन का क्लियर डाटा कर देना है। जैसे कि अगर आप लोग बहुत यूज़ कर रहे हो इंस्टाग्राम या फेसबुक, उसके बाद क्रोम, गूगल, ये सबको, तो मैं आप लोगों को पहले दिखा देता हूँ गाइस। आप लोगों को सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पर से नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस ऐप्स का, तो इस ऐप्स पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन देख सकते हो मैनेज ऐप्स लिखा हुआ है, तो इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन होंगे सब शो हो जाएंगे। तो यहाँ पर से जो भी एप्लीकेशन आप लोग ज़्यादा चला रहे हो तो उसका आप लोगों को स्टोरेज देखना है। जैसे कि देख सकते हो एयरटेल ने मेरा एक सौ एक एम बी का स्टोरेज ले लिया है। तो ऐसे करके आप लोग स्टोरेज को देख लीजिए और जिस भी एप्लीकेशन ने ज़्यादा स्टोरेज ले रहा है, जैसे कि आप लोगों का Instagram, Chrome, Facebook, PUBG, B G M I, ये सब, तो इन सब का क्लियर डाटा कर देना है। क्लियर डाटा करने के लिए आप लोगों को जिस भी एप्लीकेशन का क्लियर डाटा करना है आप लोग उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद नीचे देख सकते हैं क्लियर ऑल डाटा का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए और ओके पे क्लिक कर दीजिए। ऐसा करते ही जो ये एप्लीकेशन का डाटा है वो क्लियर हो जाएगा और आपका स्टोरेज स्पेस रनिंग और प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग स्टोरेज स्पेस रनिंग और प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। अगर फिर भी सॉल्व नहीं हो रहा है गाइस, तो आप लोग एक काम कर सकते हो, आपका जो मेमोरी कार्ड का जगह है वहाँ पर एक मेमोरी कार्ड आप लोग लगा सकते हो और आप वहाँ पर आप लोग अपने फ़ोटोज़ और वीडियोस को ट्रांसफ़र करके रख सकते हो। ऐसे करने से भी आपका जो स्टोरेज स्पेस रनिंग और प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।